Hey guys, welcome और welcome back to my channel Pooja's Adda. Hope you all are doing great. So आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ meesho home decor haul and जितने भी आइटम्स मैंने बाय किए हैं सब कुछ बहुत ही रीजनेबल प्राइजेस में है एंड उसके हिसाब से मुझे क्वालिटी भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी है। तो बस सोचा आपके साथ भी शेयर करते हैं इन सारे प्रोडक्ट्स का रिव्यू। सो अगर आप भी होम डेकोर के कुछ आइटम्स चाहते हैं बाय करना या आप ढूंढ रहे हैं, सो शायद ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल हो जाए, तो प्लीज़ इसलिए वीडियो को पूरा ज़रूर से देखिएगा। और अगर वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। साथ ही बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि मेरे न्यू वीडियो अपलोड की नोटिफिकेशंस आप तक पहुंच पाए। एंड प्लीज साथ ही साथ मुझे कमेंट भी करके जरूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा या आपको मेरी वीडियोस कैसी लगती हैं और आप और किस टाइप के हॉल वीडियोस देखना चाहेंगे, ताकि मैं आपकी जो भी डिमांड है उसको पूरा करूं और आप लोग के रिक्वायरमेंट के हिसाब से वीडियोस लेकर आऊं। सो या प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा एंड प्लीज़ वीडियो को ढेर सारा प्यार दीजिएगा, मुझे सपोर्ट करिएगा because आपके सपोर्ट के बिना आगे बढ़ पाना बहुत मुश्किल है, तो मुझे आपके सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो या चलिए ज़्यादा बातें नहीं करते हैं, वीडियो में आगे बढ़ते हैं। Let's get started. So जो सबसे पहला प्रोडक्ट है वो है artificial plant hanging plant with pot and ये मुझे रिसीव हुआ है कुछ ऐसा। सो, इसमें सबसे पहले तो यहाँ पे आपको बहुत सारे ब्रांचेस मिल जाते हैं, लीव्स मिल जाते हैं एंड इसका जो लुक है वैसे तो ये आर्टिफिशियल है बट आप देखो इसका जो कलर है ना, जो एक्चुअल जो ओरिजिनल नेचुरल प्लांट्स का लीव्स का कलर होता है वैसा है एंड दूर से ये एक्चुअल में रियल प्लांट्स लग रहे हैं, तो मुझे बहुत अच्छा लगा। सो इंडोर प्लांट्स जिन्हें लगाना शौक है बट उसको ना, क्योंकि अगर आप लाइव प्लांट्स लगाते हैं इंडोर तो उसको मेंटेन करना काफ़ी ज़्यादा टफ होता है, तो इससे बेटर है कि हम you know artificial plants use करें। uh, अगर आपको अपने घर में ग्रीनरी पसंद है और चाहिए कि आप ना प्लांट्स इंडोर प्लांट्स यूज करें तो आप इस टाइप के प्लांट्स ले सकते हैं। क्वालिटी बहुत अच्छी है लीव्स की, मैं आपको दिखा देती हूँ। लीव्स की जो क्वालिटी है काफ़ी ज़्यादा अच्छी है और ये आपको एक छोटे से ब्लैक पॉट के साथ मिलता है। अगर आपको इसको और भी ज़्यादा इसका जो लुक है वो बढ़ाना है तो आप इस पॉट को किसी प्लांटर के अंदर रख दीजिए, लुक और ज़्यादा बढ़ जाएगा। थ्री हंड्रेड रुपीज़ का ये मुझे पड़ा है एंड उस प्राइस के हिसाब से क्वालिटी बहुत अच्छी है। नेक्स्ट मैंने बाय किया है ये फाइव पीस का Cushion Cover set and ये कुछ इस तरीके का सॉलिड कलर का है। मैं आपको ओपन करके दिखाती हूँ। सो, ये फाइव पीस का सेट है Cushion Cover का और इसमें आपको पांचों अलग कलर मिल जाते हैं। फैब्रिक इसका सिल्क है एंड ये एक्चुअल जो स्टैंडर्ड साइज आता है ना, जो हम सब कुशन्स यूज करते हैं, जो साइज का six into sixteen into sixteen inches का जो कुशन हम यूज करते हैं अपने सोफा में या बेड्स पे, तो ये वो साइज का है एंड इसमें आपको पांच कलर मिल जाते हैं। कलर काफी वाइब्रेंट है, आपको मिल जाता है pink, then blue, yellow, green and red. ये पांच कलर आपको मिल जाते हैं एंड जो पांचों कलर है ना बहुत ही खूबसूरत एंड काफी वाइब्रेंट कलर्स हैं। एंड एक पीस मैं आपको दिखा देती हूँ। फैब्रिक इसका सिल्क फैब्रिक आ जाता है। ये फ्रंट है, फ्रंट में आपको ना ऐसे स्टिचिंग पैटर्न दिया हुआ है एंड ये है इसका बैक साइड। सो यहाँ पे आपको काफ़ी अच्छी जिप दी हुई है ताकि वो आप जो अपना कुशन है आप उसको ना क्लोज कर सके। किसी में रहता है बस एक फ्लैप जैसा होता है, बट इसमें आपको प्रॉपरली जिप दिया हुआ है। क्वालिटी बहुत अच्छी है, स्टिचिंग की भी जो क्वालिटी है ना काफ़ी अच्छे से स्टिच किया हुआ है। थ्री हंड्रेड रुपीज़ का ये Cushion Cover का सेट मुझे पड़ा है एंड प्राइस के अकॉर्डिंगली क्वालिटी बहुत अच्छी है। नेक्स्ट जो home decor आइटम है वो ये ब्यूटीफुल सा वॉल हैंगिंग बटरफ्लाई शेप में। एंड मुझे ना इस टाइप की छोटी छोटी जो home decor की आइटम्स है ना बहुत ज़्यादा अच्छी लगती हैं। मतलब आपको बहुत ज़्यादा ना सोचना नहीं पड़ता है कि आपको इसको कौन से जगह पे प्लेस करना है। आप कहीं पे डोर पे, विंडोज़ पे, या आप कहीं पे भी रैंडमली इस टाइप की चीज़ों को हैंग करो, आपका जो वॉल है उसका लुक बढ़ ही जाता है। तो ये कुछ इस तरीके का Wooden Wall Hanging है एंड क्वालिटी बहुत अच्छी है। वन सेवेंटी फाइव रुपीज़ पे मैंने इसे बाय किया है। एंड ये है यहाँ पे आपको ये इस तरीके का मिल जाता है। एंड सच में जो बटरफ्लाई है, जो कलर कॉम्बिनेशन यूज़ हुआ है वो बहुत ही खूबसूरत ब्राइट कलर्स यूज़ हुए हैं। सो ये है इसका ओवरऑल लुक। क्वालिटी मुझे बहुत ज़्यादा अच्छी लगी, वुडन मटेरियल में आपको मिल जाता है। एंड अब देखो इसका लुक कितना ज़्यादा प्यारा आ रहा है। And one seventy five rupees के हिसाब से मुझे लगता है ये वेरी uh, मतलब you know good buy है। आप लोग ट्राई कर सकते हैं अगर आपको भी ऐसी छोटी छोटी चीज़ें पसंद है अपने घर को सजाने के लिए। नेक्स्ट जो आइटम है वो बहुत ही ब्यूटीफुल सा Horse Statue है। एंड ये जब मैंने रिसीव किया था, क्योंकि इसका प्राइस थोड़ा सा ज़्यादा है तो मैं थोड़ा सा ना डाइसी थी कि मंगाऊँ ना मंगाऊँ कैसा आएगा, बट एक्चुअली जब मैंने रिसीव किया तो आप देखो कितना खूबसूरत सा ये स्टैचू है। इसका मटेरियल है that is resin and blue and golden combination में है। एक हॉर्स है और उसके अंदर बेबी हॉर्स है, तो काफ़ी स्टाइलिश लग रहा है। आप इसे as a home decor use कर सकते हो या फिर वैसे भी अभी शादी का सीजन चल रहा है तो आप इसे गिफ्टिंग के लिए भी बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। यूनिक सा डिज़ाइन है, काफ़ी स्टाइलिश है। प्राइसिंग की बात करूँ तो हाँ, प्राइस थोड़ा सा ज़्यादा है, फाइव थर्टी सिक्स रुपीज़ में मैंने इसे बाय किया है, बट प्राइस के अकॉर्डिंगली जो इसकी क्वालिटी है वो बहुत ज़्यादा अच्छी है। मतलब ऐसा नहीं है कोई चीज़ होता है ना कि हमने इतना पैसा दे तो दिया बट क्या ये उतना वर्थ लग रहा है या नहीं, बट ये एक्चुअली में काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है। जो बड़े बड़े घरों में होते हैं ना, जितने स्टाइलिश स्ट्रक्चर्स होते हैं, डेकोर पीसेस होते हैं, ये वैसा है, उनमें से एक है। चीज़ बहुत अच्छी है। नेक्स्ट मैंने बाय किया है ब्यूटीफुल ये वॉल हैंगिंग शेल्फ। एंड मैंने बहुत ज़्यादा देखा है, मतलब meesho में तो इसने तहलका मचा रखा है। काफ़ी डिफरेंट डिफरेंट वेरिएशंस हैं, काफ़ी डिफरेंट डिज़ाइंस हैं meesho में, बहुत सारे डिज़ाइन अवेलेबल है। सो मैंने जो पिक किया है वो ये वाला है एंड ये है एक्चुअल पीस जो मुझे रिसीव हुआ है। एंड इसे ना पहले मैंने ये वाला आर्ट सीखा था, मतलब ये जो क्राफ्ट है I think इसको मैक्रेम बोलते हैं, एंड ये मैंने सीखा था। तो सो मैंने देखा तो सोचा कि चलो एक बार बाय करके देखते हैं क्वालिटी कैसी आती है, क्योंकि प्राइस वाइज भी बहुत ज़्यादा हाई प्राइस का नहीं था। Two hundred fourteen two one four rupees का मैंने इसे बाय किया है। उसके हिसाब से क्वालिटी अच्छी लगी। हाँ, साइज की मैं बात करूँ तो ये जो शेल्फ है ना, वुडन शेल्फ जो है, उसका मैंने सोचा कि था कि थोड़ा सा और चौड़ा आएगा, साइज थोड़ा सा बड़ा आएगा, बट ये एक्चुअली बहुत ज़्यादा मुझे छोटा लगा। बट यहाँ पे आप सिर्फ दो कुछ भी अपना ना डेकोर पीस रख सकते हैं, उससे ज़्यादा नहीं रख पाएंगे। एंड ये है इसका एक्चुअल लुक।
थोड़ा सा इसका जो ये सारा चीज़ है ना ऊपर नीचे ऐसा कुछ है तो उसको मेरे को थोड़ा सा सेट करना पड़ेगा, बट क्वालिटी बहुत अच्छी है। एंड ये जो यहाँ पे काम हुआ रखा है वो भी बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है। ठीक है, प्राइस के हिसाब से ठीक है, बट मैंने थोड़ा सा बड़ा साइज एक्सपेक्ट किया था, बट ये भी अच्छा है। नेक्स्ट मैंने ये वाला वुडन होम डेकोर पीस एक बाय किया है। अच्छा, पिक्चर में पहले मैं आपको दिखा देती हूँ, ये कुछ इस तरीके का है, गुड वाइब्स ओनली। एंड ये आपको यहाँ पे ना स्टैंड मिल जाता है, आपको इसको स्टैंड में फिक्स करना है एंड that's it. आपका जो होम डेकोर पीस है, लग जा, ये इस तरीके से होम डेकोर पीस आपका रेडी हो जाएगा। इसमें लिखा है गुड वाइब्स ओनली, सो आप इसको अपने कॉर्नर टेबल पे या फिर जो मैंने वुडन शेल्फ लिया है ना हैंगिंग वाला, मैंने सोचा कि इसको मैं उस पर प्लेस करूंगी। एक्चुअली मैंने मंगाया उसी पर्पज से था, बट जो पिक्चर में जो पिक्चर शो हुआ है ना उसमें आप कलर देखो, कलर बहुत ज़्यादा वाइब्रेंट दिख रहा है, बट इन रियल ये उतना ज़्यादा वाइब्रेंट नहीं है, मतलब कलर ना थोड़ा सा डल है। अगर कलर थोड़ा और ज़्यादा ब्राइट होता तो इसका लुक बहुत अच्छा आता। अगेन ये भी इसका जो मटेरियल है वो वुड मटेरियल है, क्वालिटी अच्छी है, हल्का फुल्का सा पीस है, मतलब अगर गिरेगा भी तो बहुत जल्दी से टूटेगा नहीं, ये चीज़ इसकी अच्छी बात है। बट थोड़ा सा वाइब्रेंट कलर होना था। टू जीरो फाइव रुपीज़ का मैंने बाय किया है, उसके हिसाब से देख सकते हैं मुझे लगा कि थोड़ा सा महंगा है प्राइसिंग वाइज, बाकी आपकी चॉइस है, आप चाहो तो ट्राई कर सकते हो। सो, चलते हैं आज के हॉल के लास्ट आइटम की तरफ, जो कि ये ब्यूटीफुल सा Buddha Face है। एंड मुझे Buddha Face बहुत पसंद है, मेरे यहाँ दो या तीन Buddha Face है। डेकोर पर्पस के हिसाब से मुझे अच्छा लगता है कि वो काफी एस्थेटिक लुक देता है, तो इसलिए मैंने अगेन फिर से एक Buddha Face ऑर्डर किया है। बट ये वाला जो आइटम है ना मुझे बहुत ज्यादा पसंद आया। टू सेवेंटी सेवन रुपीज का मैंने बाय किया है एंड मैंने सच में सोचा था कि जो साइज है वो इससे छोटा आएगा, बट साइज एकदम परफेक्ट है। आप इसे किसी भी टेबल कॉर्नर पे, अपने सेंटर टेबल पे या एज अ डेकोर पीस कहीं भी आप किसी भी कॉर्नर पे इसके साथ में अगर आप कैंडल लाइट्स रख देंगे, इसका लुक और भी ज्यादा बढ़ जाएगा। जो इसका मटेरियल है वो रेजिन का है जो and two seventy seven rupees का मैंने बाय किया है, उसके हिसाब से मुझे इसकी क्वालिटी बहुत अच्छी लगी। इवन दो इसमें जो फिनिश दिया हुआ है, जो गोल्डन पेंट किया हुआ है ना, ओवरऑल मतलब फिनिशिंग काफी अच्छी है। मैं आपको पास से दिखाती हूँ, सच में फिनिशिंग बहुत अच्छी है। फेस का भी जो स्ट्रक्चर है काफी खूबसूरत दिख रहा है। सो या ये है मेरे हॉल का आज का लास्ट आइटम। सो गाइज ये थे सारे डेकोर आइटम्स जो कि मैंने बाय किए हैं मेरे होम डेकोर पर्पस के लिए। सो, आप लोग मुझे कमेंट करके जरूर बताना कि इसमें से कौन सा आइटम आपको अच्छा लगा और आप बाय करना चाहते हैं। बाइंग कोड एंड लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। प्राइजेस मैंने साथ ही साथ मेंशन कर दिया है। एंड मुझे कमेंट करके ये भी जरूर बताइएगा कि नेक्स्ट हॉल वीडियो आप क्या देखना पसंद करेंगे। सो, या अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अब मिलती हूँ बहुत जल्दी न्यू वीडियो के साथ। Till then thank you for watching, show all your love and support. Bye.